तैयार। आज फिजिक्स में मचाते हैं।
Can a tug of war be ever won on a frictionless surface? तो देखो पहले तो होगा क्या, अगर दो लोग है ना, मान लेते हैं दो, आ, दोनों का मास बराबर है, लेट से है ना, दोनों का मास बराबर है, हाँ ये रस्सी है तुम्हारी है ना, दोनों का मास बराबर है। अब देखो असलियत में जब अपन ने बताया था ना, टेंशन दोनों पे बराबर होती है, दोनों बराबर फोर्स लगा रहे होते हैं रस्सी पे, है ना। अगर तुम रोप को मासलेस मान लो तो नेट फोर्स मासलेस बॉडी पे जीरो होता है, ये अपन न्यूटन लॉज ऑफ मोशन में कई बार बता चुके हैं। तो टेंशन तो दोनों बराबर लगाते हैं, तो tug of war वो नहीं जीतता जो रस्सी पे ज्यादा फोर्स लगाता है। तुम्हें बस रस्सी स्लिप नहीं होने देनी है ना, इतनी ताकत होनी चाहिए। बाकी जो ग्राउंड पे ज्यादा फोर्स लगाता है, ग्राउंड पे तुम जितना हॉरिजॉन्टल में फोर्स लगाओगे ग्राउंड भी तुम पे उतना लगाएगा। मतलब जो जिसके पास ज्यादा फ्रिक्शन होता है वो जीतता है, है ना, वो जीतता है tug of war. पर यहाँ पे फ्रिक्शन है ही नहीं, तो अगर इस पूरे को तुम एक सिस्टम मान लो तो सिस्टम पे नेट एक्सटर्नल फोर्स जीरो है ना, सिस्टम पे नेट एक्सटर्नल फोर्स जीरो। अगेन इसके लिए अपना कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का कॉन्सेप्ट आ जाएगा। अगर नेट एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, है ना, और सिस्टम इनिशियली रेस्ट पे है, ये कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम जब चैप्टर पढ़ोगे और अच्छे समझ पाओगे, टाइप वन प्रॉब्लम है ना, तो वेलोसिटी ऑफ सेंटर मास तुम्हारी जीरो रहेगी। मतलब जो सिस्टम का सेंटर ऑफ मास है वो मूव नहीं कर सकता, है ना, सिस्टम का जो सेंटर ऑफ मास है वो मूव नहीं कर सकता। लेट से अगर दोनों का मास बराबर मान लें तो सिस्टम का सेंटर ऑफ मास यहां पर है, तो जब दोनों एक दूसरे को खींचेंगे, है ना, है ना, जैसे स्पेस में चले जाओ तुम, अगर तुम स्पेस में चले जाओ ना तो वहां पे ग्रेविटी नहीं है, दो लोग रस्सी पकड़े, तो अगर दोनों लोग रस्सी को खींचेंगे तो वो सेंटर ऑफ मास पे मिलेंगे, है ना। तो कहां मिलेंगे ये दोनों, कहां मिलेंगे, सेंटर ऑफ मास पे। और अगर बाउंड्री इसी जगह पर बनी हुई है तो कोई नहीं जीत पाएगा। हाँ, पर चीटिंग कर लो लेट से, तुम्हें पता है सेंटर ऑफ मास ये, तुमने बाउंड्री लाइन यहां पे खींच दिया ना, ये तो करते ही ना, चीटिंग तो कर ही सकते हैं, चीटिंग करके जीत सकते हो, है ना। तो सेंटर ऑफ मास मान लो ये, और तुमने लाइन इधर बनवा दी कुछ करके, है ना, तुमने चीटिंग कर ली, तो अब तुम कहां मिलोगे, मिलोगे यहाँ पे, तो ये वाला बंदा जीत जाएगा, तो ये वाला बंदा जीत जाएगा। तो तुम क्या करो, दूसरे के एरिया में लाइन बनवा दो, तो ऐसे जीत सकते हो ना। तो लूप होल है यहाँ पे।